लोग हमेशा अपने पैसे और अपनी चीजों का हिसाब रखते हैं। लेकिन बहुत कम लोग अपने जीने के तरीके या विकास या ठेहराव का हिसाब रखते हैं। लोगों ने ये तरीका अपनाया है कि अगर जीवन में छोटी गलतियां होती हैं, तो वो एक छोटा प्राणी ढून कर कहेंगे कि उसकी वज़े से हुआ, मैं पती की बात कर रहा हूँ। बड़ी गलतियां हो जाती हैं, तो उसकी वज़े से हैं, उपर मौझूद बड़ा प्राणी, इस प्राणी का हिसाब नहीं रखा जाता। छोटे लोग और बड़े लोग, ये इनसान कुछ पाते समय, ये बहुत बड़ा होने का दिखावा करता है, पर देते समय, बहुत छोटा बन जाता है। लोग ऐसे बन गए हैं, ऐसा इसी लिए है, क्योंकि कोई हिसाब नहीं है, कोई स्पष्ट बैलन्स शीट नहीं है कि मैं अपने जीवन में कहा हूँ। अगर ऐसा हिसाब होता, क्या हम अभी ऑडिट करें। जीवन का थोड़ा सा ओडिट, पांच साल की उम्र में आप कितने खुश थे, आज कितने खुश हैं, बैलन्स शीट फाइदा हुआ या नुकसान, यानि नुकसान हुआ है। मैं प्रिंस्टन विश्व विद्याले में कुछ लोगों से बात कर रहा था, और मैंने चारों और देखा, कई लोगों के चहरे दुखी थे। विशेश रूप से विश्व विद्याले में लोग ज्यादा दुखी नजर आते हैं। शायद ये ज्ञान का भार है, पता नहीं। मैंने चारों और देखा, तीन चार चहरे छोड़कर, जो युवा चहरे थे, जो खुश थे, बाकी सभी। तब मैंने पूछा, तीस साल से ज्यादा उम्र के इन लोगों को क्या हुआ है, वो दुखी क्यों लग रहे हैं। एक महिला खड़ी होकर बोली, उनकी शादी हो चुकी है। इसके वज़ाई ये है कि रोज का हिसाब किताब नहीं रखा गया है। हर दिन सोने से पहले, अगर आप एक बैलेंस शीट रखते, आज, क्या मैं थोड़ा बहतर इनसान हूँ, या थोड़ा बुरा हूँ। रोज, अगर आपके पास अकाउंट होते, अगर एक सालाना ओडिट होता, बाहरी ओडिट, तो बहुत जल्दी आप ठीक हो जाते। कि हालत बुरी है, अब ठीक होना बहुत मुश्किल है, क्योंकि हालत बुरी है। इतनी बुरी कि बहुत सारे लोग तर्क देते हैं कि अकाउंटिंग की नौकरी में आनंदित होना व्याभारिक नहीं है। कई लोग वाकई ये तर्क दे रहे हैं कि खुश होना व्याभारिक नहीं है। आपको ऐसे लोग मिले हैं? आया ना। लोग दावा कर रहे हैं कि खुश होना व्याभारिक नहीं है। क्या तनाव और परिशानी की स्थितियों में भी दुनिया में ठीक से काम किया जा सकता है? अगर किसी को अलग-अलग माहौल में, अलग-अलग परिस्थितियों में, विभिन्न चुनौतियों में रोज कार्य करना हो, तो एक बुन्यादी बात ये है कि इसे शान्त और आनंदित होना चाहिए, है ना? वरना, अत्यधिक तनाव या परिशानी में भी व्यक्ति जीवन के किसी भी क्षेत्र या काम में अच्छे से काम कैसे कर पाएगा?